जुड़वा गाउं का रहस्या दुनिया में कई ऐसी जगह मौझूद हैं जिन्हें देखकर हम दंग रह जाते हैं लेकिन अगर हम आपसे ये कहें कि एक ऐसी भी जगह है जहां लोग जुड़वा पैदा होते हैं तो शायद आपको विश्वास ना हो लेकिन ये बिल्कुल सच है और ऐसी जगह कहीं और नहीं बलके अपने भारत में ही मौझूद है इसका रहस्या आज तक कोई सुल्जा नहीं पाया है तो चलिए बात करते हैं जुड़वा गाउं के रहस्य के बारे में केरल के मलपुरम जिले में स्थिद कुंडिन ही गाउं जहां अधितर बच्चे जुड़वा पैदा होते हैं आम तोर पर जुड़वा बच्चों के अनुपात में एक हजार बच्चों में चार जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं लेकिन केरल के इस गाउं में रहस्य मई तरीके से एक हजार बच्चों पर 45 बच्चे जुड़वा पैदा होते हैं। On average जुड़वा बच्चों में ये गाउं पूरी दुनिया में दूसरे नमबर तफा एशिया में पहले नमबर पर आता है। भारत के केरल राज्य के इस गाउं की कुलाबादी 2000 के लगभग मानी जाती है। जिसमें 250 से ज्यादा जुड़वा लोग है। ऐसे में अगर आप इस गाउं में जाते हैं तो आपको स्कूल, बाजार और गाउं के अन्य इलाकों में कई हमशकल बच्चे नजर आ जाएंगे। देश-विदेश से बहुत से लोग इस गाउं में भ्रमन करने और मुख्य रूप से जुड़वा लोगों को देखने आते हैं। फिर क्यों इस गाउं में इतने सारे बच्चे जुड़वा पैदा होते हैं। इसके पीछे का कारण क्या है। इस रहस्य को जानने के लिए कई बार रिसर्च टीम इस गाउं में आ चुकी है। लेकिन अभी तक कोई भी इस रहस्य से परदान नहीं उठा पाया है। इस गाउं में आई थी। उन्होंने गाउं के जुड़वा लोगों के सैंपल इकठा किये। हाला कि इस रिसर्च में कुछ ठोस निशकर्श नहीं निकला। कई लोग बताते हैं कि इस गाउं का हावा, पानी और वातावरन ही कुछ ऐसा है कि यहां बच्चे जुड़वा पैदा होते हैं। यही नहीं विशेशक्यों की एक टीम ने यहां के स्थानिय लोगों के रहन सहन पर भी अध्यान किया। इसके बावजूद भी उनके हाथ कुछ नहीं लगा। 230 जोड़े से भी अधिक जुड़वा बच्चों के इस गाउं को अंतरराष्ट्रिय मीडिया ने भी कवर किया था। इस गाउं में जुड़वा बच्चों की जन्मदर भारत में पैदा होने वाले बच्चों की जन्मदर से कहीं ज्यादा है। इसी कारण इस गाउं में भा बड़ी संख्या में जुड़वा बच्चे होने की असामान्य घटना ग्रावीनों को बिलकुल भी असामान्य नहीं लगी। एक दिन जुड़वा लड़कियों की जोड़ी ने एक खोज की। ये कहानी कॉंडी ही गाउं के रहने वाले पी भासकरन ने दन्यूज मिनट को सुनाई। कई साल पहले समीरा और फेमिना नाम की दो जुड़वा बच्चों की एक जोड़ी है। गाउं की IISC स्कूल में आठवी कक्षा में पढ़ रही थी। उन्होंने अकेले एक कक्षा में आठ जुड़वा बच्चों के जोड़ी को देखा। फिर लड़कियों को पता लगा कि दूसरी कक्षाओं में भी जुड़वा बच्चे हैं। ये केवल उन लड़कियों के लिए ही नहीं बलकि पूरे गाउं के लिए एक अधभुत खोज की शुरुआ थी। जुड़वा बच्चों ने अपनी कक्षा असाइन्मेंट के हिस्से के रूप में पहला मीनी सर्वेक्षन किया। उन्हें पता चला कि उनके अकेले स्कूल में 24 जुड़वा बच्चों के जोड़े हैं। एक बार जब जुड़वा बहनों की ये आसामान्य खोज सब के सामने आई तो गाउं के अन्य लोगों ने भी इस खोज में अपना सहयोग दिया। पी भासकरन ने दन्योज मिनट को बताया कि कोंडी ही गाउं के लोग चाहे उनका लिंग, उनकी जाती, उनका धर्म या कुछ भी हो वे पिछले तीन पीडियों से जुड़वा बच्चों के इस आसामान्य घटना से बन्धे हुए हैं। ये पता लगाने के लिए कि क्या एक छोटे से गाउं में जुड़वा बच्चों की इतनी अधिक संख्या के पीछे कोई वेज्ञानिक कारण हो सकता है। इसके लिए भारत, लंदन और जर्मनी के शोट करदाओं की एक समूव ने अक्तूबर 2016 में कोडिन ही गाउं का दौरा किया। उन्होंने ग्रामीनों के डियने का अध्यान करने के लिए उनके बाल और लार के सैंपल्स इकठा किये। लेकिन ये विस्त्रित शोध भी इस रहा से मैं घठा की बीछे कोई सीधा वेज्ञानिक कारण नहीं बता सका। दिल्चस्प बात ये है कि कोडिन ही दुन्या का एक मात्र ऐसा गाउं नहीं है जहां आसामान्य रूप से जुड़वा बच्चों की संख्या बहुत अधिक है। इससे पहले ब्राजील में केंडिडो गोडाई, नाइजीरिया में इकबो औरो और दक्षिन वियतनाम के हंग दीप में जुड़वा बच्चों की संख्या पाई गई थी। दुनिया भर में ऐसे कई अन्यस्थान हैं जहां अधिक संख्या में चुड़वा बच्चों के जोड़े हैं। इस दुनिया में कुछ ऐसे रहस्य हैं जिनका विज्ञान के पास भी कोई सटी कुतर नहीं है।